हाई गाई वीडियो में हम लोग बात करेंगे computer network की और किसे computer network के बारे में जानने से पहले network क्या होता यह जानला कि network किसे कहते हैं हम लोग आम बोलचाल की भासा में network किसे कहते हैं Because हम लोग सभी लोग use करते है network word तो बहुत सारी अलग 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 तरीके एक चीज़ों को define करने के लिए हमको network word का use कर देते है तो network का meaning क्या होता है एक basic meaning क्या होता है वो जानते है यानि कि जानते है what is network network का मतलब होता है group of people, group of things, group of device, group of anything जो connected हो किसी न किसी रूप में connected हो किसी परपस के लिए ठीक है तो उसे हम लोग network कहते है जैसे कि यह लोग connected है या फिर इतने सारे लोग आपस में connected है तो यह दोनों क्या एक network का example है ठीक है इनके यह जो आपस में connected है इनके पीछे कुछ अपना purpose होगा में भी business relationship होगा personal relationship होगा या फिर कुछ भी purpose हो सकता है ठीक है तो इस तरीके सी जो connected रहते हैं उनको हम लोग कहते हैं network अब बात करते हैं कि computer network क्या होता है computer network का मतलब यह होता है कि a computer network is a set of computers or devices connected together for the purpose of sharing resources अनिकि एक set of computer होता है जो आपस में connected होते है resource को share करने के लिए ठीक है दूसरे हम लोग कहते है computer network चीज वही है जो हम लोग नेटवर्क में जो देख समझा वही यहां computer network में भी है बट यहां computer network है इसका मतलब यहां computers आपस में connected होगे ठीक है लेकिन ऐसे generally जब भी हम लोग network की बात करते हैं अब आप IT fields हैं तो computer network बोलने के बज़ाए आप सिर्फ network बोलते हैं तो जब आप IT field में हैं और आप इस तरीके मतलब एक ऐसी जगह जाते हैं जहां कि जहां सभी लोग network IT fields हैं तो जब सिर्फ computer network बोलने के बोलते हैं तो यह computer network इसका example अगर देखें तो इस तरीके से सभी जो computer आपस में connected है तो यह computer network कहलाता है ठीक है I hope कि आप लोगो computer network क्या होता है यह तो समझ में आ गया होगा introduction है सिर्फ computer network का ठीक है computer network क्या होता है तो थांक्स ववाचिंग